नमस्कार सभी लोगों को दीपावली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आपकी दीपावली बहुत अच्छी हुई होगी और बहुत अच्छे से आपने दीपावली मनाया होगा। तो आपके लिए सेशन लेके आए हैं हम लोग अचूक औषधि नंबर फोर SOIL MECHANICS का। हम लोग सैचुरेटेड मटेरियल्स यानी कि एक्विफर के बारे में पढ़ रहे हैं और आप सभी को पता है कि हम लोग तीन अचूक औषधि इसमें लेके आ चुके हैं, तो ये अचूक औषधि नंबर चार है। आज हम लोग बात करेंगे कुछ अचूक औषधि से रिलेटेड, हमारा जो एक्विफर है, एक्विफर से रिलेटेड हम लोग बात करेंगे कुछ डिफिनीशंस के बारे में, जैसे कि हमारा स्पेसिफिक यील्ड क्या होता है, स्पेसिफिक रिटेंशन क्या होता है, स्पेसिफिक कैपेसिटी क्या होती है, और हम लोग कुछ नई डिफिनीशन के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चूंकि ये हमारा, हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो Civil Engineering कॉन्सेप्ट है, अचूक औषधि है और नंबर फोर है, तो ये एक्विफर से रिलेटेड हमारी कुछ डिफिनीशंस हैं। सबसे पहले डिफिनीशन है स्पेसिफिक यील्ड क्या होती है। इसको हिंदी में हम बोलते हैं विशिष्ट पराभव। विशिष्ट पराभव इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं और इंग्लिश में इसका नाम है स्पेसिफिक यील्ड एस वाई। क्या है ये? It is the ratio of the volume of water, volume of water that is extracted from the saturated material. किसी सैचुरेटेड मटेरियल यानी कि किसी सैचुरेटेड सॉइल से आप जितना पानी निकाल सकते हैं, कैसे पानी निकाल सकते हैं? आप खींच के पानी को निकाल सकते हैं, वेल के द्वारा खींच के पानी को आप जितना निकाल सकते हैं to the total volume of soil, जितना पानी आप यील्ड कर सकते हैं यानी कि जितना पानी आप निकाल सकते हैं to the total volume of soil. यानी कि यहां पे अगर आप ध्यान से देखेंगे कि एस वाई का जो फॉर्मूला हो जाएगा, यहां पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एस वाई का फॉर्मूला हो जाएगा कि पानी का वो आयतन जो कि आप निकाल सकते हैं डिवाइडेड बाय जो हमारा मृदा यानी कि एक्विफर का आयतन है, यानी एक्विफर का वॉल्यूम है। तो volume of water divide by volume of aquifer हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा स्पेसिफिक यील्ड, है ना। तो ये पहली डिफिनीशन हो गई हमारी किसकी, सैचुरेटेड मटेरियल्स में पहली इंपॉर्टेंट डिफिनीशन हो गई, कितना पानी आप किसी एक्विफर से निकाल सकते हैं divided by volume of aquifer. इसके बाद हम लोग ये देखते हैं, इसके बाद हम लोग ये देखते हैं कि दूसरी डिफिनीशन क्या होगी। दूसरी डिफिनीशन है, दूसरी डिफिनीशन यहां पे है हमारी स्पेसिफिक रिटेंशन। हिंदी में बोलते हैं इसको विशिष्ट प्रतिधारण, हिंदी में बोलते हैं विशिष्ट प्रतिधारण। इसको हम लोग एस आर से डिनोट करते हैं, इसको हम लोग एस आर से डिनोट करते हैं। ये क्या है? Specific retention is the ratio of the volume of water that can be retained under gravity. ये क्या है? Volume of water can retain under gravity. कोई सॉइल जो है एक वाटर, कोई भी सॉइल जो है जितना वाटर ग्रेविटी के अगेंस्ट रिटेन कर सकती है, यानी कि पानी वो जो भरा हुआ है जो नीचे ना निकल जाए, ग्रेविटी की वजह से नीचे ना निकल जाए, सॉइल होल्ड करके रखे, तो वो पानी जो सॉइल होल्ड करके रखती है अगेंस्ट ग्रेविटी, ग्रेविटी के विरुद्ध जो पानी होल्ड करके रखती है to the total volume of the rock और सॉइल, है ना। वैसे यहाँ रॉक नहीं होना चाहिए, to the total volume of soil होना चाहिए, to the total volume of soil. देखो हिंदी में सही लिखा हुआ है, गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध प्रतिधारित की गई पानी की मात्रा और मृदा के कुल आयतन का अनुपात होता है, है ना। तो यहाँ सॉइल होना चाहिए। तो ओवरऑल ये आपका, ओवरऑल ये आपका क्या हो गया, कोई भी सॉइल कितना पानी रिटेन कर सकती है upon volume of soil, upon volume of soil हो गया ये। तो इसकी अगर आप डेफिनेशन यहां नीचे देखोगे, इसकी डेफिनेशन देखोगे अगर आप, S R is equal to volume of water retained या वॉल्यूम ऑफ वाटर जो सॉइल होल्ड कर सकती है अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉइल, यानी कि वॉल्यूम ऑफ एक्विफर। तो इसकी स्पेसिफिक रिटेंशन की हमारी ये डेफिनेशन हो गई। तो एक एस वाई हो गया और दूसरा एस आर हो गया, एक एस वाई हो गया और एक एस आर हो गया। तो एस वाई और एस आर को जब हम ऐड कर देंगे, इस एस वाई और एस आर को जब हम ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, S Y plus S R को कितना पानी हम निकाल सकते हैं प्लस कितना पानी सॉइल हमारा होल्ड कर सकता है। इन दोनों को अगर हम ऐड कर देंगे, कितना पानी हम निकाल सकते हैं और कितना पानी सॉइल होल्ड कर सकता है, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा बन जाएगा द पोरोसिटी. इन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा बन जाएगा द पोरोसिटी यानी कि एन। हमारा पोरोसिटी यानी कि एन बन जाएगा जब आप एस वाई और एस आर को ऐड कर देंगे। तो इसका मतलब ये है कि टोटल पोरोसिटी हमारी हो गई volume of water that can be yielded by gravity and volume of water that can be held by surface tension, यानी कि यील्ड वाला एस वाई और रिटेंशन वाला एस आर, दोनों को ऐड कर दिया तो हमारा एन बन गया। तो S Y plus S R is equal to porosity होता है, ये भी यहां से क्लियर हो गया। यही चीज यहां पे हिंदी में भी लिखी हुई है जो यहां इंग्लिश में लिखी है। तो इस प्रकार से संरंध्रता यानी कि पोरोसिटी पानी की वो मात्रा होती है जो कि पानी गुरुत्वाकर्षण जल निकासी और पृष्ठ तनाव वाली रिटेंशन के बराबर होता है, यानी कि S Y plus S R is equal to N. तो ये हो गई हमारी दो डेफिनेशन और इन दोनों का एडिशन एन। तीसरी डेफिनेशन हमारी कहलाती है विशिष्ट धारिता। इसको हम क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक कैपेसिटी। स्पेसिफिक कैपेसिटी किसकी कैपेसिटी? स्पेसिफिक कैपेसिटी तो ठीक है, लेकिन किसकी कैपेसिटी? तो स्पेसिफिक कैपेसिटी हमेशा किसी भी एक वेल की होती है। स्पेसिफिक कैपेसिटी हमेशा यहां लिखा हुआ है किसी भी एक वेल की होती है, किसी भी एक वेल की होती है जहां से हम पानी निकाल रहे हैं। स्पेसिफिक कैपेसिटी की डेफिनेशन क्या है? It is defined as the flow through the well per unit, flow to the well per unit drawdown. इसकी डेफिनेशन क्या है कि जब भी कभी हम वेल से पानी निकालते हैं तो वेल में पानी का लेवल नीचे जाता है, तो यूनिट पानी का लेवल नीचे जाने पे आप जितना डिस्चार्ज निकाल सकें वही क्या है, स्पेसिफिक कैपेसिटी। आप पानी को निकाल रहे हैं, पानी को निकालते समय यूनिट लेवल नीचे चला गया, तो उस यूनिट लेवल के नीचे जाने के बाद जितना पानी डिस्चार्ज निकल रहा है वो कहलाता है स्पेसिफिक रिटेन सॉरी स्पेसिफिक कैपेसिटी। तो एक कूप की विशिष्ट धारिता को प्रति इकाई जलावर्तन कूप से प्रवाह के दर के रूप में परिभाषित किया जाता है, यानी डिस्चार्ज पर यूनिट ड्रॉडाउन होता है। ओके, और क्या लिखा हुआ है, the specific capacity is not the same for all the unit drawdown, है ना, but it is computed only for the initial first metre fall of the height. यानी कि एक मीटर गिरने के बाद दूसरा मीटर गिरेगा तो डिस्चार्ज कुछ और बढ़ेगा, है ना। पहले मीटर पे जो डिस्चार्ज है दूसरे मीटर पे उससे ज्यादा डिस्चार्ज आएगा, लेकिन हमेशा हम हमेशा स्पेसिफिक कैपेसिटी को हम पहले फर्स्ट मीटर ड्रॉडाउन के लिए निकालते हैं। तो अगर पानी का लेवल एक मीटर नीचे चला गया फाइनल लेवल से, वेल से पानी निकाला, वेल में पानी का लेवल एक मीटर नीचे चला गया, तो जितना भी आप डिस्चार्ज निकाल रहे हो वो क्या हो गया, स्पेसिफिक कैपेसिटी। यानी कि डिस्चार्ज जो निकल रहा है डिवाइडेड बाय ड्रॉडाउन, डिस्चार्ज जो निकल रहा है डिवाइडेड बाय ड्रॉडाउन हमारा हो गया specific capacity S C, specific capacity S C हो गया डिस्चार्ज जो हम निकाल रहे हैं divided by drawdown, discharge through the well divide by drawdown. ठीक है, तो ये हमारी स्पेसिफिक कैपेसिटी की डेफिनेशन हो गई। तो तीन चीजें हमने पढ़ी। अगर हम इसको समराइज करें आज की क्लास की, अगर हम लोग समरी देखें तो हमने तीन चीजें पढ़ी। तीन अचूक औषधि हम पढ़ चुके हैं एक्वीफर में, चौथी है ये। आज हमने चौथी में पढ़ा सबसे पहले स्पेसिफिक यील्ड एसवाई, फिर स्पेसिफिक रिटेंशन एसआर, फिर स्पेसिफिक कैपेसिटी एससी। किसी भी एक्वीफर के लिए तीन definition one liner question exam में आता है, और एक रिलेशन भी हमें याद है, S Y plus S R is equal to porosity N. तो ये चीजें हम लोगों ने आज की क्लास में पढ़ी। तो टोटल आपकी जो चार अचूक औषधि हैं एक्वीफर से रिलेटेड, उन चारों को आप जब कर लोगे तो पूरी वेल हाइड्रोलिक्स आपकी कंप्लीट हो जाएगी। पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी, ये सारे आप कर लेंगे। पहला था टाइप्स ऑफ सैचुरेटेड मटेरियल्स, दूसरा था अनकन्फाइंड एक्वीफर, तीसरा था कंफाइंड एक्वीफर, और चौथा है स्पेसिफिक यील्ड, स्पेसिफिक रिटेंशन और स्पेसिफिक कैपेसिटी। तो ये आपको चार अचूक औषधि करनी है। तो अचूक औषधि की आज के सेशन के लिए इतना ही। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक जुड़े रहें Utkarsh Engineers Classes के लिए। सभी को धन्यवाद, थैंक यू एंड जय हिंद।